नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका आपके एक मात्र भरोस्यवन सेनिक वेलफेर यूट्यूब चैनल में दोस्तों पैंसनर और फेमली पैंसनरों के लिए संसोधित पैंसन टेबल 24 और 25 जारी कर दी गई है दोस्तों सैविन्थ पैंसन के रिक्मेंडेशन के अनसार नौशनल पैंसन के हिसाब से आप 1986 से 31 दिसम्मर 2015 तक के जितने भी पैंसन होगी है उनके लिए कॉनकोर्ड और इंस्टेविल 24 और 25 जारी कर दी गई है सभी मन्तरालेओं के अधिन जितने भी पैंसन होगी है अपने ग्रेड पे के अनसार आप उसमें रिवाइड अपनी पैंसन और फैंमली पैंसन या लिवलाइज फैंमली पैंसन जो भी आपकी बंतिये आप चेक कर सकते हैं और कैसे चेक करेंगे आप आईए वो बताता हूँ इस वीडियो के माध्याप से दोस्तो जिन भाईयों की रिवाइट पैंशन 24th and 25th टेबिल में नहीं हैं उनके लिए मैं पहले वीडियो बना चुका हूँ दोस्तो सर्कुलर नमबर 608 के अनसार फिर तेक रैंक और उसकी बेशिक पे के अनसार कितनी बड़ी आपकी पैंशन सभी जेशियो वार्ज देखें इस टेबिल में दोस्तो जिनकी रिवाइट पैंशन इस टेबिल में नहीं है उनके लिए मैं पहले वीडियो बना चुका हूँ वो अभी अभी जो मैंने वीडियो किलिप दिखाया वो उसमें देख सकते हैं उस समय जिनकी रिवाइट टेबिल तयार नहीं हुई थी ये उन लोगों के लिए है देखें दोस्तो ये ओफिस मेमोरेंडम 9 जुलाई 2019 का है जो कि डेपार्टमेंट और पैंसन और पैंसनर्स वेल पेर की तरफ से जारी किया गया है जैसा कि आप यहां सब्जेक्ट में देख पारें रिवीजन और पैंसन विद इफेक्ट प्रूंग फर्जनवरी 2006 और 2006 से पहले के पैंसन भूगी जो 5 में पैंसन के समय पर 6500 से लेके 10500 के पैंसन में या उसके समकच पैंसkiem जो की पहले पैंसनों के पीरियड में थे ये उन पैंसन भूगיצं की पैंसन लिवीजन के संदर में लेटर जारी किया गया है और यहाँ पर पुराने लेटरों का बहुत सारा रेफरेंस इस दिया गया है लेकिन हम अब चलते हैं सीधे जो इनके संदर में पैंसन की Concordance टेविल 25 और 24 रिवाइड हुए उसके उपर अब देखे दोस्तों यह है टेविल नंबर 24 जिसमें बता गया इसके लोग पे पे इन पे बेंड और ग्रेड पे एड़ टाइम ओफ रेटाइर्मेंट जब पैंसन भोगी रेटाइड हुआ है यानि कि फर्च जनवरी 1986 से लेके 31 दिसमबर 1995 के बीच में जो पैंसन भोगी रेटाइड हुआ जिनका पे इसकेल 2000 रुपे से लेके 3200 रुपे के बीच में आता था और वो ही पांच में पे कमिशन में 1996 से लेके 2005 तक 6500 से लेके 10500 के बीच में कनवर्ट हुए और एक जनवरी 2006 से लेके 31 दिसमबर 2015 तक वो 9300 से लेकर 34800 यानि ग्रेड पे 2400 में आगे अब उनका कोर्रेस्पोंडिंग लेवल जो साथ में पे कमिशन जो फ़र जनवरी 2016 से लागू हुआ तो यह पे लेविल 7 में आए और इनका जो पे स्केल बना वो 44,900 से लेके एक लाख 45,400 के बीच में आए अब इनकी पे नॉशनल पे फिक्सेशन के इसाब से किस तरह एडजेस्ट हुई किस तरह से इनको रिवाज पेंशन, फैमली पैंशन या इन्हेंस फैमली पैंशन बनी वो आप इस टेविल में डेटेल से देखेंगे अब देखेंगे दोस्तों पे रेंज इन पेंशन भोगियों के लिए मिनीमं और मेगजीमं क्या है दोस्तों जैसा कि मैने अभी अभी आपको बताया फ़ज जनवरी 86 में जब pay commission लगा तो उस्व में जिनकी basic pay 2000 रुपे थी पांच में pay commission पर इनकी basic pay 6500 रुपे हुई और जब यह यहां से रिवाइड हुआ 6th CPC में जो की फ़ज जनवरी 2006 से लेके 31 December 2012 तक था तो इनकी basic pay रही 16690 रुपे अब 7th CPC में national pay fixation के इसाफ से जब इनकी pay 2.57 के इसाफ से multiply हुई तो यह पहुँच गे 44.900 रुपे में दूस्तो अब इनकी जो revised pension बनेगी अगर हम service pension लेते हैं तो 50% of basic pay का होता है और family pension लेते हैं तो वो होती है 30% of basic pay तो 50% के हिसाफ से इनकी जो pension बनती है वो बनती है 44.450 रुपे और family pension बनती है 13.470 रुपे तो ठीक किसी तरीके से अलग-अलग column में अलग-अलग pay commission के टैंप है जो आपकी pension बनती है उस हिसाफ से आप अपने corresponding table में अपने column के अपने सामने आप अपनी रिवाइड pension चेक कर सकते हो जो इस table में आपको दी गई है ये दो table है table नमबर 24 और table नमबर 25 दोस्तों ये ती जानकारी national pay fixation के हिसाफ से एक जनवरी 2016 से पहले के जो pension होगी है उनकी रिवाइड pension और family pension के संदर में जिनका pay skill 6500 से लेके 10500 या उसके समकच पांच में pay commission में बनता था जिसकी जलक अभी अभी आपने देखी थी उसका link में मैं वीडियो के description में दे दूँगा अगर आपने अपनी रिवाइड pension पहले चेक नहीं किये तो आप उस वीडियो के माद्यम से भी अपनी चेक कर सकते हो तो दोस्तों ये थी जानकारी इस वीडियो में अगर वीडियो अच्छी लगी तो अपने दोस्तों के साथ सेर करें वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद जै हिंचे बारत